प्रिय विद्यार्थी मित्रों, कल के क्लास में हमने swami vivekananda जी के संदेशवाणी को देखा और उन्होंने युवा शक्ति को जगाने के लिए जिस प्रकार प्रेरित किया और अपनी इच्छाओं को उन्होंने प्रकट किया। अमेरिका के शिकागो के महासम्मेलन में वो क्यों गए, उनके उद्देश्य के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा कि मुझे भारतवर्ष की पीड़ित लोगों को न्याय देना था और भारत के इतिहास को समूचे विश्व में परिचित कराना था। इस उद्देश्य से मैं अमेरिका गया था, उन्होंने वहाँ पर बताया। तो उन्होंने उसके साथ उन्होंने ये भी बताया कि मुझे ऐसे लोगों की आवश्यकता है जो अब देश के लिए एक निर्बल होने पर ही गिलहरी वाली सेवा करें। गिलहरी का उदाहरण उन्होंने दिया कि किस प्रकार श्री रामचंद्र जी की सहायता उस छोटे से जीव ने किया था। इसी प्रकार हमें भी क्या है, अपनी शक्ति के अनुसार देश की सेवा में अपने जीवन को सार्थक बनाना है। जो अपने आप में विश्वास नहीं करता वह नास्तिक है। दुनिया में दो प्रकार के लोग रह, रहते हैं, आस्तिक और नास्तिक। उसका अर्थ आप जानते हैं। आस्तिक, आस्तिक मतलब भगवान के अस्तित्व पर विश्वास रखने वाला, हाँ, भगवान के भरोसे पर छोड़ने वाला। और नास्तिक का मतलब क्या है, भगवान पर उसको विश्वास नहीं है, उसको स्वयं पर विश्वास है। तो इस प्रकार यहाँ पर आस्तिक का डेफिनेशन वो बता रहे हैं। यहाँ पर जो अपने आप में विश्वास नहीं करता है वही नास्तिक है। उनके अनुसार नास्तिक का मतलब कौन है, भगवान पर विश्वास ना करने वाला नहीं, खुद पर जिसको विश्वास नहीं है। तो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास की आवश्यकता है। प्राचीन धर्मों ने कहा है वह नास्तिक है जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता। नया धर्म कहता है वह नास्तिक है जो अपने आप में विश्वास नहीं करता। तो नया डेफिनेशन है ये। तो विवेकानंद भी इसी बात को पुष्टि देते हैं, कहते हैं जिसको खुद पर यकीन नहीं है, जिसको जिसको खुद पर विश्वास नहीं है वही नास्तिक है। क्योंकि सबके अंतरात्मा में भगवान का निवास होता है। हाँ, भगवान पर विश्वास करना आस्तिकता है, है ना। तो जिनको भगवान पर विश्वास नहीं, मतलब जिनको खुद पर विश्वास नहीं है, वह नास्तिक है। यह एक बड़ी सच्चाई है। शक्ति ही जीवन और कमजोरी ही मृत्यु है। तो जीवन और मृत्यु का डेफिनेशन भी वो देते हैं। मतलब इसीलिए कहा है कि सौ साल की चूहे वाली जिंदगी यहाँ पर श्रेष्ठ नहीं है, उसमें कोई अर्थ नहीं है, और तीन साल की शेर वाली जिंदगी श्रेष्ठ है।
तो जीना है तो धैर्य से जियो, जीना है तो हिम्मत से जियो। तो इसी बात को वहां पर कहते हैं कि शक्ति जीवन है और कमजोरी मृत्यु है। कमजोर बनकर, दुर्बल बनकर तुम जीना चाहते हो तो नो यूज, कोई उसमें सार्थकता नहीं है। शक्ति परम सुख, जीवन अजर अमर है। कमजोरी कभी न हटने वाला बोझ और यंत्रणा है। कमजोरी ही मृत्यु है। कमजोरी मतलब दुर्बलता, वीकनेस, दुर्बलता वही मृत्यु है। उपनिषदों में यदि कोई ऐसा शब्द है जो वज्र वेग से अज्ञान राशि के ऊपर पतित होता है, उसे बिल्कुल उड़ा देता है, तो वह है अभी ही। अभी ही मतलब निर्भयता। संसार को यदि किसी एक धर्म की शिक्षा देनी चाहिए वह तो वह है निर्भीकता। यह सत्य है कि इस ऐहिक जगत में अथवा आध्यात्मिक जगत में भय ही पतन और पाप का कारण है। तो भय ही पाप है, भय ही पतन है, भय ही पराजय है। तो इसलिए निर्भीक रहिए, डरिए मत। जो भी आपको सत्कर्म करना है उसे करते जाइए, भले ही उसमें कभी-कभी ठोकरें आती हैं। एक बच्चा एकदम से चलना फिरना, उठकर बड़ा खड़े होना सीखता नहीं है, बीच-बीच में गिरता है। गिरने के बाद, ठोकरें खाने के बाद एक दिन वह उठ खड़ा होता है इंडिपेंडेंटली, है ना। बाद में चलने लगता है, बाद में दौड़ने लगता है, उड़ने लगता है। आज हम अपने पैरों पर खड़े हैं, है ना। तो यहाँ तक आने के लिए हमने कितनी ठोकरें खाई है, कितने बार मार खाई है, कितने बार गिरे हैं। और अगर, अगर हमने सोचा होता कि हम गिर जाएंगे तो हम चलना फिरना बंद ही कर देंगे, तो हम वैसे ही लंगड़े बने रहते, है ना। तो इसलिए बस चलते रहना चाहिए। इसीलिए कहते हैं ना, भगवान के दरवाजे पर देर है मगर अंधेर नहीं। आपने अगर सत्कर्म किए हैं तो ही अच्छे कर्म के लिए हमें हमेशा जीत है। भय से ही दुख होता है, यह मृत्यु का कारण है तथा इसी कारण से सारी बुराई और पाप होता है। सबसे पहले हमारे तरुण मित्रों को मजबूत बनना है। धर्म इसके बाद की वस्तु है। मेरे तरुण मित्रों, इच्छा श-, शक्तिशाली बनो। तुम मेरी तुम्हें यही सलाह है। तुम गीता के अध्ययन की अपेक्षा फुटबॉल के द्वारा ही स्वर्ग के अधिक समीप पहुंच सकोगे। गीता, गीता मतलब हिंदुओं का एक पवित्र धर्म ग्रंथ भगवत गीता, जिसको श्री कृष्ण ने अर्जुन को महाभारत के युद्ध के संदर्भ में उपदेश किया था। यह गीता केवल हिंदू धर्म का ग्रंथ नहीं है, यहाँ पर यह गीता समस्त मानव जनांग का ग्रंथ है। इसमें मनुष्य को जीने की प्रेरणा वाले विचार हैं।
है ना। तो आ, इसी प्रकार गीता पढ़ने से स्वर्ग मिलेगा ऐसा एक विश्वास धर्मात्माओं में है। लेकिन विवेकानंद जी कहते हैं कि आपको अगर स्वर्ग जाना है तो आप फुटबॉल खेलिए। ये क्या नई बात है, है ना। धर्म ग्रंथों को पढ़कर आप स्वर्ग जाएंगे, इस बात को ठुकराते हुए विवेकानंद कहते हैं आप फुटबॉल खेलिए। आगे इस बात की समष्टि देते हैं वो। ये कुछ कड़े शब्द हैं, पर मैं उन्हें कहना चाहता हूँ क्योंकि तुम्हें प्यार करता हूँ कि कांटा कहाँ चुभता है। मुझे इसका कुछ अनुभव है। तुम्हारे स्नायु और मांसपेशियां अधिक मजबूत होने पर तुम गीता अधिक अच्छी तरह समझ सकोगे। देखिए, फुटबॉल क्यों खेलना चाहते हो, क्यों खेलना खेलने को कह रहे हैं? क्योंकि क्रीड़ा से, स्पोर्ट्स आप जब खेलते हैं, आपको मैदान में जाकर अनेक लोगों को स्पोर्ट्स खेलने में बहुत मज़ा आता है, युवा पीढ़ियों को, क्योंकि उस स्पोर्ट्स के खेलने से, क्रीड़ा से आपका दैहिक आरोग्य जो है वह सुदृढ़ हो जाता है, है ना। मांसपेशियां सुदृढ़ हो जाते हैं, आपको थकान हो जाती है, आपको भूख लगती है, भूख लगने के बाद आप अच्छे पौष्टिक खाना खाते हैं, थकान होने से आपको अच्छी नींद आती है, अच्छी नींद आने से आपकी सेहत अच्छी बनती है, है ना। That all depends. अब आप जिस प्रकार दैहिक परिश्रम करते हैं तो उस दैहिक परिश्रम के मुताबिक आपको क्या है, उसका दैहिक फल मिलते जाता है। तो आपकी मानसिकता, आपकी शारीरिकता सुदृढ़ होती जाती है। तो आप जो भी आप अध्ययन करते हैं, वो गीता हो या आपके टेक्स्ट बुक हो, जब आरोग्य ठीक है, मानसिक और शारीरिक आरोग्य ठीक है, तो आपका अध्ययन भी आपको क्या है, आसान हो जाएगा। वही आपका हेल्थ अच्छा नहीं, हेल्थ is wealth, आप जानते हैं, है ना। आरोग्य ही भाग्य है। अगर आरोग्य नहीं है तो आप कुछ भी करें तो वेस्ट है। आज तो आज के परिस्थिति में तो आरोग्य की बहुत बड़ी चिंता सबको है, है कि नहीं। तो इसीलिए विवेकानंद जी इसी बात को पुष्टि देते हुए कहते हैं यहाँ पर कि आप अगर फुटबॉल खेलेंगे, फुटबॉल ही नहीं, अनेक दैहिक श्रम वाले क्रीड़ा खेलेंगे तो आपकी, आपके, आपका आरोग्य बढ़े, बढ़ेगा, आप सुदृढ़ बनेंगे, तब आपका किया हुआ काम सफल हो जाएगा। तुम अपने शरीर में शक्तिशाली रक्त प्रवाहित होने पर श्री कृष्ण के तेजस्वी गुणों और उनकी अपार शक्ति को अधिक समझ सकोगे। जब तुम्हारा शरीर मजबूती से तुम्हारे पैरों पर खड़ा रहेगा और तुम अपने को मनुष्य अनुभव करोगे तो तब तुम उपनिषद और आत्मा की महानता को अधिक अच्छा समझ सकते हो, है ना? तो इसीलिए वो कहते हैं कि अगर तुम दैहिक और मानसिक रीति से सुदृढ़ हो तो तुम जो भी काम करते हो तुम्हें यश मिल ही जाता है। हम देख सकते हैं कि एक तथा दूसरे मनुष्य के बीच में अंतर होने का कारण उसका अपने आप में विश्वास होना और न होना ही है। अपने आप में विश्वास होने से सब कुछ हो सकता है। मैंने अपने जीवन में इसका अनुभव किया है, अब भी कर रहा हूँ, और जैसे जैसे मैं बड़ा होता जाता हूँ मेरा विश्वास और भी दृढ़ होता जा रहा है। इसीलिए सबको खुद पर पहले विश्वास होना है। मैं मुझसे नहीं होगा, मैं नहीं कर सकता, मैं निर्बल हूँ, मैं अबल हूँ, ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए। इसीलिए पॉसिबल, I am possible, मुझसे होगा, मैं क्यों नहीं कर सकता। प्रयत्न प्रयत्न करना चाहिए, है ना? ट्राई एंड ट्राई। और वो अनेक बार गिरेंगे, अनेक बार पराजित होंगे, है ना? उसके लिए हमें क्या है, चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। जो फेलियर होते हैं वही सक्सेस होते हैं। इसीलिए हमें हमेशा काम के प्रति ही देखते रहना चाहिए। प्रत्येक आत्मा में अव्यक्त ब्रह्मा है। बाह्य और अंत प्रकृति दोनों का नियतन कर इस अंतर्निहित ब्रह्म स्वरूप को अभिव्यक्त करना है जीवन का ध्येय है। कर्म, भक्ति, योग और ज्ञान के द्वारा इनमें से किसी एक के द्वारा, एक से अधिक के द्वारा या सबके सम्मिलित होने के द्वारा यह ध्येय प्राप्त कर लो और मुक्त हो जाओ। यही धर्म का सर्वस्व है। मत मतांतर, विधि या अनुष्ठान, ग्रंथ, मंदिर, ये सब गौण है। यदि ईश्वर है तो हमें उसे देखना चाहिए, यदि आत्मा है तो हमें उसकी प्रत्यक्ष अनुभूति कर लेनी चाहिए, अन्यथा उन पर विश्वास न करना ही अच्छा है। ढोंगी बनने के सिवाय, ढोंगी बनने की अपेक्षा स्पष्ट रूप से नास्तिक बनना अच्छा है। देखिए, ये बात बिल्कुल सही है। ढोंगी मतलब दूसरों को दिखाने के लिए काम करना, दूसरों के दिखाने के लिए भक्ति करना, इससे अच्छा है कि आप कुछ ना करो। दिखावटी काम, दिखावटी भक्ति, दिखावटी प्रेम जरूरत नहीं है। अगर तुम शुद्ध मन से करना चाहते, इसीलिए उन्होंने कहा डेडिकेटेड युवक मुझे चाहिए, है ना। काम के प्रति दिलचस्पी, निस्वार्थी। आजकल यही हो रहा है कि हम जो भी काम करते हैं सिर्फ दूसरों को दिखाने के लिए, है ना। आप ये कार्यक्रम करते हैं, कौन सा वो वन महोत्सव का कार्यक्रम, अनेक अनेक संस्थाओं में यह कार्यक्रम होता है। कोई आता, मतलब क्या करते हैं, एक बड़ा एक हस्ती, बड़ी एक हस्ती आ जाती है, मतलब एक ग्रेट पर्सनैलिटी आ जाते हैं, कोई पॉलिटिशियन हो या कोई एक पहुँचे हुए इंडस्ट्रियलिस्ट हो या कोई एक जनप्रिय व्यक्ति आ जाता है, एक झाड़ कोई आकर उसको झाड़ को लगाने के लिए कुदाल से जगह करके उसको दे देते हैं और वो आकर उस झाड़ को लगाता है, कोई पानी लगाता है और प्रेस वाले आकर फोटो खींचते हैं, है ना। सिर्फ क्या है, बाद में वह आपने लगाया हुआ, तुमने लगाया हुआ वो झाड़, उसको पानी लगा है या नहीं, आगे वह बढ़ा है या नहीं, उसको देखने के लिए कोई नहीं आते हैं, सिर्फ उस दिन के लिए। अगले साल आप उसी वन महोत्सव के संदर्भ में उस प्रदेश में आते हैं, आपका लगाया हुआ झाड़ वहाँ पर गायब है। यानी यह आपका कर्तव्य है, झाड़ लगाना आपका कर्तव्य नहीं है, लगाए हुए झाड़ का पालन पोषण करना आपका कर्तव्य है, है ना। हर साल यही होता है। इसीलिए कहते हैं ना, सृष्टि करने से बड़ा बड़ी बात है रक्षा करना, पालन पोषण करना। तो इस प्रकार काम करने की ढोंगी दिखावटी स्टाइल की आवश्यकता नहीं है। तुम्हें अगर करना है तो करो, किसी को दिखाने के लिए ऐसे वाला जनोद्धार का काम करने की आवश्यकता नहीं है। यह विचार ले लो, उसी एक विचार के अनुसार अपने जीवन अपने जीवन को बनाओ, उसी को सोचो, उसी का स्वप्न देखो, उसी पर अवलंबित रहो। अपने मस्तिष्क, मांसपेशियों, स्नायुओं और शरीर के प्रत्येक भाग को उसी के विचार से ओतप्रोत होने दो और दूसरे सब विचारों को अपने से दूर रखो। यही सफलता का रास्ता है और यही वह मार्ग है जिसने महान धार्मिक पुरुषों का निर्माण किया है। मैं अभी तक के सभी धर्मों को स्वीकार करता हूँ। मैं मैं उन सब मैं उनमें से प्रत्येक के साथ ईश्वर की उपासना करता हूँ, उन सबकी पूजा करता हूँ। वे स्वयं चाहे किसी भी स्वयं चाहे किसी भी रूप में उपासना करते हो। मैं मुस्लिमों का मुस्लिमों की मस्जिद में जाऊंगा, ईसाइयों के गिरजा के क्रॉस के सामने घुटने टेक कर प्रार्थना करूंगा, बौद्ध मंदिरों में जाकर बुद्ध और उनकी शिक्षा की शरण लूंगा।
मैं जंगल में जाकर हिंदुओं के साथ ध्यान करूंगा, जो हृदयस्थ ज्योति स्वरूप परमात्मा के प्रत्यक्ष करने में लगे हुए हैं। मतलब विवेकानंद किसी एक वैयक्तिक धर्म की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। मतलब महात्मा कबीर वाले विचार ही विवेकानंद में हमें देखने को मिलते हैं। तो वो कहते हैं मैं इंसानियत के धर्म को ज़्यादा महत्ता देता हूँ। तो केवल हिंदुओं की ही गुणगान करते रहना, हिंदू धर्म की श्रेष्ठता को बताते रहना, ये बात नहीं है। यहाँ पर समस्त भारतीय इतिहास के बारे में विश्व में प्रचलित प्रसारित करना ही विवेकानंद का उद्देश्य। इसीलिए वो कहते हैं मैं मस्जिद में भी जाता हूँ और चर्च में भी जाता हूँ और मैं हिंदुओं के मंदिर में भी जाता हूँ। मतलब परमात्मा एक ही है, नाम रूप आकार उपासना करने की पद्धति संप्रदाय रहन सहन भले ही अलग हो, तो इसीलिए मैं हर कहीं जाऊंगा। मतलब अल्टीमेटली क्या है, वह एक ही ब्रह्मा है, नाम अलग है, ब्रह्मा एक ही है, सृष्टिकर्ता एक ही है। शिक्षा विविध जानकारियों का ढेर नहीं है जो तुम्हारे मस्तिष्क में ठूस दिया गया है और जो आत्मसात हुए बिना वहाँ अजन्म पड़ा रहकर गड़बड़ मचाया करता है। हमें उन विचारों की अनुभूति कर लेने की आवश्यकता है जो जीवन निर्माण, मनुष्य निर्माण तथा चरित्र निर्माण में सहायक हो। यदि आप केवल पांच ही परखे हुए विचारों को आत्मसात कर उसके अनुसार अपने जीवन और चरित्र का निर्माण कर लेते हैं तो आप पूरे ग्रंथालय को कंठस्थ करने वाली अपेक्षा अधिक शिक्षित हैं। अपने भाइयों का नेतृत्व करने का नहीं, वरन उनकी सेवा करने का प्रयत्न करो। नेता बनने की इस क्रूर उन्मत्तता ने बड़े-बड़े जहाजों को इस जीवन रूपी समुद्र में डुबो दिया है। तो हमारे स्वभाव में संगठन का सर्वथा अभाव है। तो आज देश की परिस्थिति इतनी दीनहीन क्यों हो गई है? संगठन का अभाव। संगठन मतलब यूनिटी, यूनिटी का यो एकता का अभाव है हमें। हम सब स्वार्थी हो गए हैं। तो राज्य के नाम पर, भाषा के नाम पर, धर्म के नाम पर, प्रादेशिकता के नाम पर टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं देश का। तो उन टुकड़ों को पुनः मिलाना है और सब आ, सब लोगों के लिए एक ही भारत माता है, एक ही देश के तले हम रहते हैं, इस समष्टि भावना को लाना है।
हमारे स्वभाव में संगठन का सर्वथा अभाव है, प-, पर इसे हमें अपने स्वभाव में लाना है। इसका महान रहस्य है ईर्ष्या का अभाव। अपने भाइयों के मत से सहमत होने को सदैव तैयार रहो और हमेशा समझौता करने का प्रयास करो। ईर्ष्या को त्यागना चाहिए। ईर्ष्या मतलब ईर्ष्या यानी जलसी। कहते हैं ना कि हमारे अंदर रहने वाले छह प्रकार के दुश्मन, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, इनको हमें त्यागना है। जब भी देश की बात आती है तो हम सबको एक होना है, है ना। तभी क्या है, यूनिटी is strength. इसे आपने बचपन से आप पढ़ते आए हैं, लेकिन विपर्यास की बात है, सबने इस बात को जाना है, एकता में बल है, लेकिन उसी एकता का हमें अभाव है। तो विवेकानंद कहते हैं हमें ईर्ष्या छोड़नी चाहिए। मतलब सामान्य रीति से हमारा पड़ोसी उन्नति पा लेता है, प्रगति पा लेता है, तो हमें पेट दर्द होने लगता है। हम ये नहीं सोचते कि वो हमारा पड़ोसी है, उसने अच्छा काम किया तो हमारी भी एक प्रकार हमें खुश होना चाहिए, क्योंकि कल हम अगर अच्छे बनेंगे तो वो खुश हो जाएगा। इतनी बड़े बड़प्पन हमें नहीं है, बल्कि हम मतलब कहते हैं ना, एक ऊपर जाता, ऊपर चढ़ता है, मतलब प्रगति होती है, प्रोग्रेस होता है उसका, तो दूसरा क्या करता है, नीचे खड़े होकर उसके पैर खींचता है। मतलब मैं भी नहीं जाऊंगा, तुमको भी जाने नहीं दूंगा, ऐसी वाली बात। तो इसको कहते हैं ईर्ष्या। तो ये ईर्ष्या नहीं होनी चाहिए। उस ईर्ष्या से कोई प्रगति नहीं कर सकता, और कोई प्रगति नहीं करेगा तो देश प्रगति नहीं कर सकता। इसलिए हमें ईर्ष्या को त्यागना होगा। तो यही, यही है संगठन का पूरा रहस्य। तो इस प्रकार दूसरों की खुशी में हमारी खुशी हमें खोजनी चाहिए, उनके सेलिब्रेशन में हमें खुश होना चाहिए, ना कि जलस अच्छी बात नहीं है। तो तब क्या है, संगठन, मित्रता, मैत्री भाव, एकता अपने आप आ जाएगी। जब सब हम एक हो जाएंगे, कोई, अ, क्या है, विदेशी शक्ति हम पर आक्रमण नहीं कर सकती, है ना। इस बात को यहाँ पर कह रहे हैं। मैं तुम सबसे यही चाहता हूँ कि तुम आत्म प्रतिष्ठा, दलबंदी और ईर्ष्या को सदैव के लिए छोड़ दो। लास्ट कंक्लूजन पर विवेकानंद जी बताते हैं कि आज हमारी देश की प्रगति क्यों नहीं हो रही है, हम सब इन तीन भूतों में पड़े हुए हैं। ये तीन प्रेत हमारे आगे पीछे दौड़ रहे हैं। और वो तीन प्रेत कौन है? एक आत्म प्रतिष्ठा, मतलब मैं, मुझसे कोई बड़ा नहीं है और मुझसे किसी को बड़ा बनने को मैं दूंगा नहीं। इस प्रकार आत्म प्रतिष्ठा। दलबंदी, दलबंदी मतलब ग्रुपिज्म, दल यानी ग्रुप, बंदी यानी इज्म, तो ग्रुपिज्म केवल अगर आ, अच्छा होना है, कुछ मिलना है तो हमें ही मिलना चाहिए, हमारे जाति के लोगों को मिलना चाहिए, सिर्फ हमारे घर वालों को ही मिलना चाहिए, ऐसी वाली बुद्धि, दलबंदी और ईर्ष्या, इन तो तीनों को आप छोड़ देंगे तो अपने आप देश उन्नति पाएगा। तुम्हें पृथ्वी माता की तरह सहनशील होनी चाहिए। यदि तुम ये गुण प्राप्त कर सको तो संसार तुम्हारे पैरों पर लौटेगा। वो राम राज्य फिर से यहाँ आ सकता है। वो खुशी के दिन, वो वैभव के दिन, है ना, वो सुवर्ण युग फिर से हम देख सकते हैं। तो इनको हमें छोड़ना होगा। तो ये सब किन से साध्य है? आप जैसे युवा पीढ़ियों से। तो इसीलिए देखिए वो कहते हैं ऐसे वाले मुझे सौ युवक चाहिए। पता नहीं इस पाठ को कितने युवक सुन रहे हैं, तो उनमें से सौ युवक क्या मिलेंगे? नहीं मिलते हैं, लेकिन कोई आगे आते नहीं हैं। इसीलिए देश की ये हालत हो गई है। तो इसीलिए विवेकानंद जी आशा से, नई उम्मीद से इस पाठ के द्वारा बता रहे हैं कि देश की उन्नति मुझे करनी है और वो अपने जो उद्देश्य है उसको करते करते सीमित का आयु में ही उनका देहांत हो जाता है। अगर वो रहते तो देश और भी उन्नति पा सकता था। विपर्यास की बात है। इसीलिए वो अपने संदेश को आप जैसे युवा पीढ़ियों को वे दे रहे हैं। इसलिए आपकी सहायता की वह प्रार्थना कर रहे हैं इस पाठ के माध्यम से। तो यहाँ पर प्रत्येक प्रश्नों का उत्तर आपको यहाँ पर मिलता है। देखिए स्वामी विवेकानंद के विश्वास किन पर है? युवकों पर है। स्वामी विवेकानंद के अनुसार भारत का राष्ट्रीय आदर्श क्या है? त्याग और सेवा ही भारत का राष्ट्रीय आदर्श है। कौन सबसे बड़े उत्तम रूप से कार्य करता है? जो निस्वार्थ होता है वह उत्तम रूप से कार्य करता है। किस शक्ति के समान सब शक्तियां दब जाएंगी? इच्छा शक्ति के सामने सब शक्तियां दब जाएंगी। असंभव को संभव बनाने वाली चीज़ क्या है? असंभव को संभव बनाने वाली चीज़ प्रेम है। तो ये सब आपके पुस्तक में है। जो अपने आप में विश्वास नहीं करता है वह क्या है? नास्तिक है। कमजोरी किसके समान है? कमजोरी मृत्यु के समान है। सबसे पहले हमारे तरुणों को क्या बनना चाहिए? सबसे पहले हमारे तरुणों को इच्छा शक्ति वाला बनना चाहिए। प्रत्येक आत्मा में क्या है? प्रत्येक आत्मा में एक ब्रह्म शक्ति है। नवयुवकों को किसकी तरह सहनशील होना चाहिए? नवयुवकों को धरती माता की तरह सहनशील होना चाहिए। और उसके बाद के जो सेकंड मेन के प्रश्न हैं, एक एक पैराग्राफ में आप इस पाठ को पढ़ेंगे तो अपने आप वो प्रश्न आपको समझ में आ जाएंगे। और उसके बाद देखिए ससंदर्भ स्पष्टीकरण मैंने आपको स्टेप बताए हैं कि किस पाठ का है, किसने लिखा है पाठ को, फर्स्ट सेंटेंस, दूसरे सेंटेंस में किसने कहा, किससे कहा, और तीसरे में उसका स्पष्टीकरण, उस वाक्य का सारांश तथा उद्देश्य, इन सबको आपको लिखना है। फोर्थ मेन में देखिए विलोम शब्द लिखिए, ये बहुत ही आसान। विलोम मतलब क्या है? विलोम यानी विपरीतार्थ, विरुद्धार्थ का शब्द। आशा, निराशा, साधारण, असाधारण, स्वदेश, विदेश, स्वार्थी, निस्वार्थी, कीर्ति, अपकीर्ति, शिक्षित, अशिक्षित, पवित्र, अपवित्र, जन्म, मृत्यु, निर्धन, ज, निर्धन, धनी, मजबूत, मजबूत और मजबूत यानी स्ट्रांग, मजबूत और निर्बल, और धर्म, अधर्म, नास्तिक, आस्तिक। तो समानार्थक शब्द लिखिए, मतलब एक शब्द के आ, उसको अर्थ आ, सेम अर्थ देने वाला, सम अर्थ देने वाला दूसरा शब्द। नवीन, नवीन यानी नया, नूतन, पुरोहित, पुरोहित, पुजारी, पंडित, जंगल, वन, कानन और पहाड़, गिरी, शिखर, ईश्वर, ब्रह्मा, परमात्मा, साहस, शौर्य, वीर, तरुण, युवा, युवक, अधिक, बहुत, है ना। तो ये सब समानार्थक का शब्द है। उसके बाद पैसेज राइटिंग है, यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया है, उसको आपने यहाँ पर एस एस एल सी में भी आपने इसको किया है और वहीं पर इस प्रश्न का पूरा पैराग्राफ को आपको पढ़ना है। बाद में एक एक क्या है उसका प्रश्न का उत्तर वहाँ पर है, उसको लिखना है। तो यहाँ पर इन पूरे प्रश्नों का उत्तर लिखिए और मैं सोचती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया होगा और इसका प्रश्नों का उत्तर आप लिखिए। यहाँ पर swami vivekananda द्वारा लिखित Yuvao se पाठ समाप्त हो जाता है। धन्यवाद।